हम लोग दूसरे पार्ट में देखते हैं, हमने ट्रांसमिशन ऑयल फिलअप कर दिया। अब हम लोग आगे चलते हैं, हम लोग हमको फ्री प्ले एडजस्ट करते हैं। क्लच पेडल की फ्री प्ले, ब्रेक पेडल की फ्री प्ले और अल्टरनेटर का फ्री प्ले, ये सारी चीज़ें हमें चेक करनी है। कैसे करते हैं, मैंने इसके बड़े वीडियो भी बनाए हैं, वैसे एक आपको मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। सबसे पहले हम लोग क्लच पेडल का फ्री प्ले देखते हैं। तो क्लच पेडल का जो फ्री प्ले होगा वो 12 से 15 एम एम होना चाहिए, एक स्टैंडर्ड दिया हुआ है। ऐसे ही ब्रेक पेडल का भी 12 से 15 एम एम होना चाहिए, या तो कंपनी के अनुसार, कंपनी जिस ट्रैक्टर का है उस कंपनी के अनुसार हम लोग उसको देख सकते हैं। तो हमने अभी स्टील फुट रेल स्केल लिया है और पेडल पर लगाते हैं, ठीक है। आप इस तरह इसमें लगा सकते हैं। और यहाँ जो रीडिंग इसकी दिखा रही है ये 19 दिखा रहा है ना, ठीक है। तो जैसे ही हम लोग पेडल को दबाते हैं तो ये जो मूवमेंट आपको दिख रही है, हाँ आगे की तरफ करिए, हाँ ये आगे करिए थोड़ा स्केल, तो ये मूवमेंट दिख रही है, देखिए ये 12 एम एम के लगभग यहाँ से आ रहा है। तो 12 से 15 एम एम होना चाहिए, मिनिमम 12 मैक्सिमम 15 एम एम। तो ये हमारी क्लच प्लेट की, क्लच पेडल की फ्री प्ले ठीक है। अगर ये नहीं होती ठीक तो आपको क्या करना है, ये वाले पिन यहाँ से निकालना है, ये पूरा बाहर की तरफ निकलेगा, ये पिन बाहर निकलेगी, ये नट आपको खोलना है और इसको रोटेट करना है। इसकी लंबाई आपको कम ज़्यादा करनी है राड की, जिससे आपका फ्री प्ले कम और ज़्यादा होगा। दूसरा होता है ब्रेक पेडल की फ्री प्ले, इसका भी फ्री प्ले हम लोग एडजस्ट देखते हैं कितना है, ठीक है। तो हम लोगों ने इसके लिए यहाँ पर रखा हुआ है, हाँ रख लीजिए, ठीक है। और ये अभी आपका है, यहाँ आपको दिख रहा है 12, ठीक है। और हम जब इसे दबाते हैं तो ये लगभग देखिए 11 के आगे जा रहा है, मतलब 15 एम एम के समथिंग ये ब्रेक पेडल का फ्री प्ले है। ये जो मूवमेंट है ये 15 एम एम का फ्री प्ले है। तो आपको ध्यान रखना है कि फ्री प्ले आपका सही होना चाहिए। अगर फ्री प्ले कम रहेगा तो ब्रेक ज़्यादा लगेंगे, अगर ज़्यादा होगा फ्री प्ले तो क्या होगा, ब्रेक पूरा दबाने के बाद भी हमारा ब्रेक अप्लाई काम सही नहीं करेगा। तीसरा मैंने आपको बताया था फैन बेल्ट की आपको फ्री प्ले चेक करनी है, ठीक है। अगर कम ज़्यादा है तो आपको यहाँ से ये नट खोलकर और ये दोनों नट लूज करके आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सारा करने के बाद अगर आपको रेडिएटर की फ्लैशिंग करनी है तो फ्लैशिंग ऑयल, फ्लैशिंग ऑयल मिलता है मार्केट में, आप लाकर उसको रेडिएटर की फ्लैशिंग कर सकते हैं। और नॉर्मल तौर पर रेडिएटर की जो फ्लैशिंग है वो लगभग आपको दस हज़ार घंटे के, दस, एक हज़ार घंटे के बाद ही करनी चाहिए। सारा होने के बाद अब हमें क्या करना है, ट्यूब टायरों में हवा का प्रेशर चेक करना है। टायरों में हवा का जो प्रेशर होता है, अगर अगले पहियों की बात हम लोग करें तो इसमें जो प्रेशर होगा वो 1.8 से लेकर 2.1 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, और पिछले में जो रहेगा वो 0.8 से लेकर 1.1 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। सारा सब कुछ करने के बाद फ्रंट एक्सल का भी आप ऑयल चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ साइड में डला होगा तो ये यहाँ से खोल के आप देख सकते हैं। और ये सारी चीज़ें करने के बाद अब मेन आता है हमारी ग्रीसिंग। तो इसमें जितने भी सारे ग्रीसिंग पॉइंट हैं हमें यहाँ पर ग्रीसिंग करनी है। ग्रीसिंग अच्छे से करनी चाहिए। और अगर ट्रैक्टर ज़्यादा धूल मिट्टी में चल रहा है, कंटिन्यू चल रहा है, तो आपको प्रतिदिन 10 घंटे में आपको ग्रीसिंग करनी चाहिए। कुछ पॉइंट दस घंटे के होते हैं, कुछ पॉइंट पचास घंटे के होते हैं। तो ठीक है, हम लोग अब ग्रीसिंग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए जहाँ जहाँ ग्रीस निप्पल पॉइंट बने हुए हैं वहाँ पर हमें ग्रीस गन की सहायता से ग्रीस करना है। कितना करना है आपको कंटिन्यू करना है और ग्रीस एक्स्ट्रा यहाँ से निकलेगा। देखिए ठीक है, ये देखिए ये ब्लैक कलर का दिख रहा है आपको ये। हाँ चलिए करते हैं हम लोग और आगे। चलिए हाँ देखिए बच्चे कर रहे हैं हमारा ग्रीस। हाँ पटेल लगाओ जरा ग्रीस करो यार, जरा दम से करो। हाँ
अरे गुरु जी।
ये देखिए सर अंदर भी है एक इसमें ग्रीस निप्पल। चलो हाँ लगाओ, लगाओ, हाँ लगाओ लगाओ ताकत जरा, हाँ लगाओ जरा। सारे ग्रीसिंग पॉइंटों पे हमें ग्रीस करना है बहुत अच्छे से। ये देखिए निकल रहे हैं। हाँ देखिए सेंटर पिन में, सेंटर पिन में दोनों साइड है। ठीक है दोस्तों, इस तरह हम सारे ग्रीस पॉइंट पे ग्रीस कर लेंगे, है ना, जैसे मैंने बताया था पहले भी, है ना। ये देखिए फ्रंट एक्सल में, है ना, फाइनल ड्राइव में, ये पूरे उसमें एक्सल में या नीचे यूनिवर्सल जॉइंट में, है ना, सेंटर पिन में दो पॉइंट है, उसके बाद इस वाले पहिए में पॉइंट है, है ना। ये सारे पॉइंट हमें करने हैं, ठीक है। यहाँ पर है एक, है ना, ये सारे पॉइंट करने के बाद यहाँ पर अगर हम लोग देखें पीछे की तरफ तो ठीक है, एक्सल में देखिए, है ना, एक्सल में यहाँ पर पॉइंट है जिस पे हाथ मेरा यहाँ दिख रहा है, ठीक है। और एक पॉइंट ये है ग्रीस पॉइंट, ठीक है। ये सारे पॉइंट हम लोग अभी ग्रीसिंग करेंगे और दोनों साइड दोनों एक्सल में करके पूरा कंप्लीट करके, और हमारा ये पॉइंट है, इस तरह पॉइंट पूरा हम लोग करके टोटल ओवरऑल ग्रीसिंग करके ब्रेक चेक करके, ब्रेक चेक करने के बाद हम लोग पूरा का पूरा ट्रैक्टर की ये हमारी सर्विसिंग हो गई है। इसमें कोई भी ऐसा वो नहीं है, सारे हम लोग इलेक्ट्रिकल सिस्टम में लाइट चेक करेंगे, अपर डिपर देखेंगे, पूरा डैशबोर्ड यूनिट देखेंगे, सारा हम लोग इसमें चेक करेंगे। अगर कोई ख़राब होगा तो उसे सुधारेंगे। इस तरह हम लोग एक पूरे संपूर्ण ट्रैक्टर की सर्विसिंग करते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कृपया कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताएं। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।